उद्दूगीक थाना शेटर पुलीस को सुचना मिली कि गोतम नगर में एक कीम शेट के गोदाम में अवेद भंडाड कर रखा है जिसमें नकली खात की बुर्या रखी हुई है उद्दूगीक थाना पुलीस ने इस बात के सुचना क्रशिवी भाग को दी सुचना के आधार पर क्रशिवी भाग की टीम मौके पर पहुची टीम ने पाया कि गोतम में बिना लाइसेंस के अवेद भंडाड किया हुआ है जिसमें कितना शक और गुलन शील उर्वरक के आदियो और एक विलो के पेकेट रखे हुए थे पेकिंग पर गॉल्डन क्राप् ने मुंबई की बताई जा रही है मोके से करीब 50 पेकेट जब्त किये गए जिनकी अनुमारित कीमत 4-5 लाक रुपे बताई जा रही है फिलाल गोदाम किसका है इसकी जानकारी नहीं मिली है और दोगिक थाना पुलीस मामले के विवेचना कर रही है चांच के बाद संबंद व्यक्ति के खिलाफ F.I.R. दर्ज की जाएगी फलाल क्रशी विवाग के अधिकारी लोकेश गंगराडे ने नकली होने की पुष्टि नहीं कर रहे है उनका कहना है कि बिना लाइसेंस के अवेद बंदार किया हुआ था आज दनांग 28 जनवरी को पुलिस द्वारा हमको कुष्टि वाग में सुक्षना प्राप दूई थी कि यहां पर गौतम नंगर देवास में तीन शेड में गोदाम में कुछ फटलाइजर और इंसेक्टिसाइड का वैद भंधारा हुआ रहे है तो यहां पर आने की पंचनामा बना हुआ है और उसको उसको अपनेा हुआ रहे हैं और सबस्क्राइज किसी कर पार जानकारी नीं विद्वारी है जैसी रहारी मिल बभार इन ऐसा कहें नहीं सकते क्यों कि कि और भी किसी प्रवाइद के जिए कि लिए जो मशीने की जिए सार फाली पकेट मिला लिए यहाए हुए मॉंबई की फ़र्म थी उसमें पूरा पैकिंग का माल हुआ हुआ है और पूरे बोरो में सील पैकी थाए है तो जो परा प्रॉरो में पैक मेरत है तो यह कहने पर पेकिंग की जा रही है किसी पकार विले के रूप में इसको घोल बनाके चड़काओ करते किसान लोग तो यह उसी चीजों के लिए चड़काओ के लिए उप्यों करते हैं अब बनाद करते हैं जानकारी जानकारी नाम याद है अब को इंपोर्टेट वाइट लगे गाए अब वही चीज़े सब देखना पड़ेगा अब इसमें कमनी मुंबई किये लेकिन यहां पाया गया है दिवासक इमरामेन अबिशेक सोनी के साथ राजिश पमार की यह रिपोर्ट